नमस्कार, वेलकम, बहुत स्वागत है आपका गुरु आश्रम चैनल पर। आज हम बात करेंगे भूमि की ढलान के संबंध में कि भूमि का ढलान कब शुभ और कब अशुभ होता है, अर्थात किस दिशा में ऊंचा होना और किस दिशा में डाउन होना शुभ माना जाता है या अशुभ माना जाता है। सबसे पहले हम बात करते हैं यदि ऊंचा होना, यदि आपका पूर्व दिशा का क्षेत्र, आपका प्लॉट जो है, आपकी भूमि जो है उसका, या यदि या आपका घर का निर्माण पूर्व दिशा में अधिक ऊंचा है, ये शुभ नहीं माना जाता, ये असफलता का कारण बनता है और संतान हानि का कारण बनता है। तो पूर्व दिशा को ऊंचा हमें नहीं रखना चाहिए। पश्चिम दिशा, यदि आपके घर का, यदि आपके प्लॉट या आप जहां निवास कर रहे हैं पश्चिम दिशा अधिक ऊंचा है तो ये स्थिति शुभ होती है, वंश वृद्धि का कारक होता है, शुभ फल प्रदान करने वाला होता है। उत्तर दिशा यदि किसी के घर का अधिक ऊंचा हो या आपके प्लॉट की भूमि में उत्तर दिशा अधिक ऊंचाई वाली हो, भारी हो, तो ये सुख संपत्ति में कमी करने वाली होती है। उत्तर दिशा को ऊंचा नहीं रखना चाहिए। दक्षिण दिशा में यदि ऊंचाई हो, भारी हो, ये धन्य धान्य प्रदान करने वाली एवं आयु में वृद्धि करने वाला माना गया है। तो आपको दिशाओं के अनुसार ये चीज़ें मैंने बताई। अब आइए कॉर्नर, अग्नि कोण वाला क्षेत्र यदि ऊंचा हो तो धन एवं सुख प्रदान करने वाला माना जाता है। नेक्स्ट है हमारा नैऋत्य कोण। नैऋत्य कोण वाला क्षेत्र यदि ऊंचा हो तो शास्त्र कहता है कि व्यापार से विशेष लाभ होते हैं ऐसे जातक को, व्यवसाय से काफ़ी लाभ होता है यदि आपके घर का या आपके प्लॉट का, आपके भूमि का नैऋत्य कोण ऊंचा है। धन प्रदान करने वाला माना गया है, अर्थात नैऋत्य कोण ऊंचा शुभ माना जाता है। आपका वायु कोण यदि ऊंचा है तो ये शुभ नहीं माना जाता है, ये धन की हानि एवं कष्ट देने वाला माना गया है। वायु कोण ऊंचा नहीं होना चाहिए। ईशान कोण अर्थात पूरब और उत्तर का कोना यदि ऊंचा है, यह अनावश्यक रूप से घर में कलह उत्पन्न करता है, कष्ट उत्पन्न करता है, आपको दुख का कारण बनता है। तो हमने देखा कि भूमि के ऊंचाई के अनुसार शुभ एवं अशुभ प्रभाव। अब आइए भूमि नीची होने या ढलान होने से क्या इफेक्ट पड़ता है।
आपकी भूमि यदि पूर्व दिशा में ढलान है, पूर्व की तरफ स्लोप है, पूर्व की तरफ ऊंचाई कम है घर की, यह शुभ माना गया है शास्त्र में। सुख प्रदान करने वाली ऐसी घर होती है, सभी प्रकार की वृद्धि का कारक होता है, अर्थात ये अत्यंत शुभ माना जाता है। उत्तर दिशा में यदि आपका घर स्लोप हो, डाउन हो, नीचा हो, उत्तर दिशा की ओर धन संपत्ति प्रदायक माना गया है, लाभ का कारक माना गया है। उत्तर दिशा के स्वामी भगवान कुबेर होते हैं, तो यह दिशा यदि डाउन होता है तो आपके लिए लाभ का कारक एवं शुभ कारक माना जाता है। दक्षिण दिशा यदि डाउन हो, आपके घर का स्लोप अधिक हो, यहाँ डाउन हो, इधर का निर्माण कम हो, छोटा हो, ये बिल्कुल शुभ नहीं माना जाता है। शास्त्र कहता है कि ऐसे घर में निवास करने वाले को मृत्यु तुल्य कष्ट का कारक बनना पड़ सकता है। दक्षिण दिशा का स्लोप डाउन बिल्कुल शुभ नहीं है। पश्चिम दिशा में यदि स्लोप हो, डाउन हो या नीची भूमि हो पश्चिम दिशा में, शास्त्र कहता है कि आपको जीवन में कष्ट हो सकता है, मानहानि की सामना करनी पड़ सकती है, बदनामी का सामना करना पड़ सकता है। तो पश्चिम और दक्षिण का स्लोप या डाउन शुभ नहीं माना जाता। अग्निकोण अर्थात दक्षिण और, मैं थोड़ा सा इसे क्लियर कर लूं तो आपको स्पष्ट हो जाएगा। पुनः मैं एक राउंड में सारी चीज़ों को बता दूंगा। ईस्ट और साउथ ईस्ट का कॉर्नर, जिसे हम अग्नि का क्षेत्र कहते हैं, यह क्षेत्र यदि आपके घर में डाउन हो तो अग्नि भय उत्पन्न करता है घर में। वायु एवं अग्नि भय दोनों उत्पन्न करता है। साउथ वेस्ट अर्थात नैऋत्य का क्षेत्र यदि डाउन है, धन संपत्ति नाशक माना गया है, ये बिल्कुल शुभ नहीं है। अनावश्यक खर्चों को बढ़ा देता है, धन व्यर्थ में बर्बाद होता है। तो नैऋत्य कोण का डाउन होना या नीचा होना बिल्कुल शुभ नहीं माना जाता। वायु कोण का क्षेत्र डाउन होने से कष्ट, कलह और व्याधियां उत्पन्न करने वाला होता है। नॉर्थ ईस्ट का क्षेत्र यदि डाउन हो, ये शुभ माना जाता है, सुख संपत्ति और ऐश्वर्य देने वाला, धन संपत्ति प्रदायक माना गया है। अब आइए हम इसे शॉर्ट में समझ लें कि कौन सा स्थान ऊंचा और किधर कौन सा स्थान अप होना चाहिए।
शास्त्र के अनुसार सबसे डाउन स्थान यह क्षेत्र होना चाहिए, ईशान कोण का। सबसे अधिक ऊंचा स्थान होना चाहिए आपका नैऋत्य कोण का। ये पहले नंबर पे ऊंचा स्थान, दूसरे नंबर पे दक्षिण रखिए और पश्चिम, तीसरे नंबर पे अग्नि का क्षेत्र ऊंचा होना चाहिए। उसके बाद आता है हम धीरे धीरे ये स्थान आपका यहाँ से यहाँ तक यदि ऊंचा है तो ये शुभ माना जाता है। इतना स्थान आपको घर में ऊंचा और भारी निर्माण वाला रखना चाहिए, चाहे ये ऊंचाई प्लॉट की हो या घर की हो। साथ में आपको डाउन वाला स्थान उत्तर से लेके पूर्व तक का स्थान यदि आपके घर में डाउन वाला है, डाउन का क्षेत्र है, तो ये शुभ माना जाता है। ये क्षेत्र डाउन होना चाहिए, ये क्षेत्र अप होना चाहिए, ये शुभ माना जाता है। बहुत लोग कहेंगे कि हमारे घर की भूमि तो ऐसी है नहीं, घबराने की आवश्यकता नहीं है। आप घर का निर्माण कुछ ऐसा कर सकते हैं कि आपका ये क्षेत्र अधिक ऊंचा निर्माण हो जाए, अधिक बड़ा और भारी निर्माण हो जाए, इस क्षेत्र का निर्माण हल्का हो जाए, डाउन हो जाए, ये तो आपके हाथ में है। आप जब घर का निर्माण करते हैं तो इस तरफ के कक्ष की ऊंचाई चार से पाँच इंच आप ऊंचा रख सकते हैं और यहाँ बरामदे या इस तरफ के कक्ष की ऊंचाई इस साइड में जनरली हम लोग बरामदा देते हैं, तो इसकी डाउन ऊंचाई जो है थोड़ी कम रखें, चार से पाँच इंच कम रखें, तो ये एक वास्तु को संतुलित करने का प्रयास करेगा। ये आपके हाथ में भूमि की ऊंचाई या फिर डाउन या ढलान हमारी हथेली में नहीं होती है कई बार, चूँकि भूमि एक तरफ डाउन है तो हम उसे चाह कर भी नहीं बदल सकते, परंतु घर के कंस्ट्रक्शन में हम बदलाव अवश्य कर सकते हैं कि ऊंचा निर्माण हमें इस क्षेत्र में करना है, नीचा निर्माण हमें इस क्षेत्र में करना है, वास्तु के संतुलन हेतु। अब इसमें भी कई लोगों के कई प्रकार के कन्फ्यूजन होते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि हमने शौचालय बना रखा है इस स्थान पर, अब शौचालय का निर्माण क्या हम घर से ऊंचा कर दें या घर से डाउन कर दें, या हमने इस स्थान पे शौचालय बना रखा है। शौचालय लोग चार दो पद ऊपर बना लेते हैं, दो सीढ़ियाँ, कोई आवश्यक नहीं है। आप चाहें तो शौचालय डाउन में बना सकते हैं या एक दो स्टेप ऊपर भी बना सकते हैं, उससे घबराने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर शौचालय डाउन में बना है दक्षिण दिशा में, घबराने की आवश्यकता नहीं है, इससे बहुत अधिक अंतर नहीं पड़ता। मैं बड़े निर्माण की बात कर रहा हूँ कि घर का निर्माण कुछ इस प्रकार से करें कि आपने जो कक्ष बना रखा है इस क्षेत्र में वो कक्ष की ऊंचाई दो से तीन इंच अधिक हो, या आपने जो छत की ढलाई कर रखी है इस साइड में दो से तीन इंच की ऊंचाई पर ढलाई करें, और इस क्षेत्र में आप प्रयास करें कि दो से चार इंच वाले डाउन तरफ से आप स्लोप बनाते हुए, अर्थात एक ग्रेडियंट देते हुए ढलाई कर सकते हैं जो आपके लिए शुभ हो। जैसे मैंने एक उदाहरण लेता हूँ, जहाँ ऊंचाई, ये आपका घर है, मान लिया जाए ये आपका घर है, अब आपको इसमें स्लोप मेंटेन करना है, तो इस तरफ में आप छत दो तीन इंच ऊंचा कर दीजिए, इसको थोड़ा सा स्लोप डाउन कर दीजिए कि ये पता भी ना चले और घर का वास्तु भी बैलेंस हो जाए। ऐसे करने पर छत के ऊपर जल भी ना ठहरेगा और किसी प्रकार की लीकेज एवं सीपेज की समस्या भी नहीं आएगी। तो आज के अंक में शायद ये क्लियर हो गया कि भूमि का कौन सा स्थान ऊंचा होना चाहिए, कौन सा स्थान नीचा होना चाहिए। मिलते हैं अगले अंक में, धन्यवाद।